मिर्जापुर उत्रप्रदेश की रहने वाली सानिया मिर्जा देश की पहले मुस्लिम महिला फाइटर पाइलेट बनने जा रही है सानिया मिर्जा ने UPSC का NDA एक्जाम पास करके ये मुकाम हासल किया है NDA यानी National Defense Academy सेना में अफसर बन देश की सेवा करने वालों के लिए होने वाला एक्जाम होता है सोनिया ने इस एक्जाम में एक सोनचासवी रैंक हासल की है आपको बता दे कि अपनी बेटी की सफलता को देखते हुए सानिया के पिता शाहिद अली ने कहा कि उन्हें बहुत खुशी हो रही है कि उनकी बेटी फाइटर प्लेन पाइलेट के रूप में सेलेक्ट हुई है पुरे देश में सिर्फ दो ही सीट थी जुन में से एक मेरी बेटी को मिली है मेरी बेटी ने पुरे जिले में मेरा नाम किया है उन्होंने बताया कि वो खुद एक टीवी मेकानिक है और अपने बच्चों के लिए उन्होंने 14 से 16 घंटे काम किया है उन्हें किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं होने दी वहीं सान्या ने बताया कि वह अवनी चतुरवेदी से प्रेरित थी जब उन्हें पताचला की देश में अवनी चतुरवेदी के बाद कोई भी महिला फाइटर स्ट्रीम में कमिशन नहीं हुई है तभी से उन्होंने fighter pilot बनने का सपना देखा फिर NDA की तयारी की उन्होंने बताया कि इस बार NDA में कुल 19 सीटे महिलाओं के लिए थी जुन में से 2 सीटे ही fighter pilot की थी इसी के साथ सान्या ने ये भी कहा कि मेरे parents ने मुझे बहुत support किया था सबने मुझे पढ़ने के लिए काफी प्रेडित किया मैं यही आशा करती हूँ कि आगे चल कर लोग मुझे से भी प्रेड़ना लेंगे गाजीपूर की शाहर चाहोटल Grand Palace शादी हो, इंगेजमेंट हो, बड़े पार्टी, मैरेज एनवर्सरी या किट्टी पार्टी या हो कोई मेटिया आपके पार्टी में भर दे जाँ अत्याधुनिक सुक्सुधाओं के साथ तीन बेंकिट हो, लजीज वेंजन से संपत, शांदार रेस्टूरेंट आपके पार्टी में चार चान लगाने के लिए बड़ा सा लॉन और पार्किंग की सुईदा जरूर पता रिए तो होटल ग्रैंड पैलेस चुंगी हीरो एजेंसी के सामने लंका गाजिक